नमस्कार। अगर आप एक भारतीय हैं और सोशल मीडिया पे, टिकटॉक पर या यूट्यूब पर या ट्विटर पे बहुत एक्टिव हैं, तो हो सकता है इंटरपोल आपको ढूंढ रही हो। ऐसा मैं नहीं कह रहा, ऐसा pakistan के इंटीरियर मिनिस्टर यानी कि गृह मंत्री यानी कि होम मिनिस्टर Shiekh Rashid बोल रहे हैं। Shiekh Rashid ने बोला कि जो न्यूजीलैंड का टूर था वो कैंसिल हुआ था और वो कैंसिल होने के, के पीछे इंडिया का एक टिकटॉक स्टार om prakash mishra था और om prakash mishra के इस जो ये जो फे, फेक ईमेल भेजी गई थी, इस पूरे प्रकरण में उन्होंने इंटरपोल से मदद ली है और ये भी बोला हमें जल्दी ही गुड न्यूज़ मिल जाएगी। अब गुड न्यूज़ क्या मिलेगी ये तो Shiekh Rashid बताएं या इंटरपोल बताएं, लेकिन इंटरपोल से हेल्प लेने की जो उनकी ये जो आइडिया था, मैं इसका समर्थन करता हूँ। इसका समर्थन इसलिए करता हूँ क्योंकि जो मेल भेजी गई थी वो मेल किसको भेजी गई थी, किसने बनाई थी, क्या बनाई थी, कैसे बनाई थी, और ये om prakash mishra कहाँ से आ गया यार। om prakash mishra को देख करके कभी उसकी फ़ोटो देखी और उसको देख करके लगता भी है कि कभी उसने कोई चाकू भी हाथ में उठाया होगा, और उसके ऊपर इतनी बड़ी साजिश का षड्यंत्र लगा दिया। उस बेचारे को खुद खुद इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस देख करके, पाकिस्तानी मिनिस्टर्स की प्रेस कॉन्फ्रेंस देख के पता चला कि मेल उसने भेजी थी। अब न्यूजीलैंड आई थी कुछ लिमिटेड ओवर्स के गेम खेलने, और वो उसके बाद एक मेल पहुंची इनके हिसाब से, pakistan के हिसाब से कि मेल पहुंची, और मेल पहुंचने के बाद वो मेल पहुंची किसे, वो गुप्तिल की वाइफ को पहुंची। और ये भी बोला Shiekh Rashid ने कि 12 मेल गई थी टोटल, और टोटल 12 मेल से गुप्तिल की वाइफ ने मेल पढ़ी और पढ़ने के बाद वो ट्रिप कैंसिल करा दिया। ये भी बताया था कि वीपीएन के थ्रू सिंगापुर का एड्रेस दिखाया गया, वो मेल आईडी वो om prakash mishra के अपने उससे अपने आईडी से बनी थी। ये सारी कहानी जो गढ़ी गई है, उस इस कहानी में अगर इंटरपोल ठीक से जांच करे तो मज़ा आ जाएगा। मज़ा कैसे आएगा ये बताना मुश्किल हो जाएगा pakistan के लिए कि चलो एक मेल गई थी और मेल जो पढ़ करके न्यूजीलैंड ने अपना टूर कैंसिल कर दिया, तो इंग्लैंड ने क्यों किया? इंग्लैंड के पास भी कोई मेल गई थी क्या? ऐसा तो कोई आपने सबूत नहीं दिया। न्यूजीलैंड ने कैंसिल किया। इन्होंने बोला हमज़ा अफरीदी नाम से मेल बनाई थी और सिंगापुर का एड्रेस दिखाया गया था। ये कोई एक्सप्लेनेशन दे पाएगा कि इतनी हैवी सिक्योरिटी वहाँ क्यों थी?
अगर कोई थ्रेट नहीं थी तो इतनी हैवी सिक्योरिटी क्यों लगाई गई थी? आपने बोला हमने तीस हज़ार चालीस हज़ार लोग लगाए हैं, दस हज़ार के आसपास बताए थे और बाकी मिला करके तीस हज़ार चालीस हज़ार लोग लगे थे। चले दस चालीस छोड़ दो, दस ही मान लें, दस हज़ार सिक्योरिटी वाले, उनकी बिरयानी का बिल सत्ताईस लाख आपने दिया, वो सारे लगे क्यों थे? कोई थ्रेट नहीं थी तो? हमारे यहाँ आती हैं टीम्स, हम तो दस हज़ार नहीं लगाते, हमारे यहाँ तो इतने बड़े बड़े गेम्स हो गए, हमारे यहाँ तो कॉमनवेल्थ गेम हो गया, हमने तो नहीं लगाया। दस हज़ार सिक्योरिटी वाले लगे थे। Pakistan को एक टिकटॉक स्टार से और कोई नहीं मिला। अरे संबित पात्रा बोल देते, बड़ा नाम था, हम मान भी लेते। ये टिकटॉक स्टार जो बेचारा एक छोटा सा बोलना आंटी गाना गा के फेमस हुआ, वो अपना काम करता है, उसको कैसे पकड़ लिया आपने? किसी और को पकड़ लेते भाई। टिकटॉक स्टार आप तो क्या, हमारे सारे टिकटॉक स्टार्स आपके टारगेट पे आ गए। न्यूजीलैंड की एक एक टीम की गुप्तिल की वाइफ को भेजा, क्या एक मेल अननोन आईडी से आई है, उस पर न्यूजीलैंड इतना भरोसा करता था कि कैंसिल कर दिया? आखिरकार वो फाइव स्टार अलायंस के मेंबर है ना, तो उन्होंने कहीं तो इंटेलिजेंस इनपुट मांगा होगा। न्यूजीलैंड की प्राइम मिनिस्टर ने इस इस डिसीजन को सपोर्ट किया, तो न्यूजीलैंड के प्राइम मिनिस्टर ने भी कोई इंटेलिजेंस इनपुट मांगा होगा, और वो अलायंस में बड़े बड़े कंट्रीज़ है, अमेरिका भी है, उनकी इंटेलिजेंस ने भी कुछ देखा होगा, इन्होंने इंटेलिजेंस शेयरिंग की होगी। अगर इतना बड़ा इंटेलिजेंस शेयरिंग हुई और पूरा का एक ईमेल आई, दूसरी आई, तीसरी आई, मैं कहता हूँ बारह की बारह पढ़ ली गई, बारह की बारह पे इनपुट दे दिया गया। अरे कहीं तो इंटेलिजेंस इनपुट होता कि ये हुआ क्या, कैसे हुआ, इंटेलिजेंस इनपुट पे कोई ध्यान नहीं दिया गया। इंग्लैंड के पास कौन सा इंटेलिजेंस इनपुट था? सिर्फ न्यूजीलैंड ने कैंसिल कर दिया, इसलिए इंग्लैंड ने भी कैंसिल कर दिया। कुछ तो इन्फॉर्मेशन होगी, इंग्लैंड के पास भी अपनी एक <clears throat> intelligence agency है और बड़ी अच्छी इंटेलिजेंस है, वो वो भी वो, वो भी काम करती है। न्यूजीलैंड और इंग्लैंड दोनों ने जब कैंसिल कर दिया, अगले दिन रमीज़ राजा जो कि इनके Pakistan क्रिकेट बोर्ड के चीफ हैं, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने बोला कि ये बड़े वेस्टर्न कंट्रीज़ की साजिश है और वेस्टर्न कंट्रीज़ की जो साजिश है ये हमें बदनाम करने के लिए। रमीज़ राजा की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। रमीज़ राजा ने ऐसा एक वीडियो बना के बोला। अब उन्होंने वीडियो बना के बोला तो, लेकिन किस बिना पे बोला? उनके पास क्या इंटेलिजेंस इनपुट था कि ये वेस्टर्न कंट्रीज़ की साजिश है? उन क्या उन्होंने गवर्नमेंट से बात की थी? गवर्नमेंट के किसी ऑफिसर से बात हुई थी? किसी और से बात हुई? Then जिस दिन दोनों ने टूर कैंसिल किया, उसके बाद इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बोला कि ये दोनों टूर, fawad choudhary साहब ने बोला ये बात कि ये दोनों कंट्रीज़ ने अपना टूर इसलिए कैंसिल किया कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने अपने एयर बेसेस देने के लिए मना कर दिया। किसको मना किया? यूएसए को। यूएस को मना किया तो न्यूजीलैंड और इंग्लैंड दोनों ने कैंसिल कर दिया। भाई यूएस का न्यूजीलैंड इंग्लैंड से क्या रिश्ता? ये इंफॉर्मेशन मिनिस्टर की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने बोला था कि prime minister has said no, that is why this has been denied, ये टूर कैंसिल इसलिए हुआ। अगले दिन इंफॉर्मेशन मिनिस्टर अपने fawad choudhary साहब और उनके साथ Shiekh Rashid दोनों बैठे। 24 घंटे में नैरेटिव बदल गया। कैसे बदल गया 24 घंटे में नैरेटिव? 24 घंटे में ईमेल आ गई कहीं से। तो पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस किस इंटेलिजेंस इनपुट पे हुई थी ये नहीं पता। <clears throat> चलिए एक और बताते हैं हम आपको। इन सब ने मिलकर om prakash mishra को बोला कि ये आदमी था। om prakash mishra का इससे पहले कहीं ट्रैक रिकॉर्ड ऐसा रहा है? चलिए ये भी मान लेते हैं कि इससे पहले ट्रैक रिकॉर्ड नहीं रहा। आपके पास कोई इंटेलिजेंस इनपुट था? कोई इंटेलिजेंस इनपुट था तो क्या, क्या आपने शेयर किया? कोई इंटेलिजेंस इनपुट शेयर नहीं किया, कोई इंफॉर्मेशन शेयर नहीं की गई। om prakash mishra को पकड़ लिया गया। आपके मिनिस्टर्स कॉन्ट्रेडिक्टिंग स्टेटमेंट्स देते हैं, दो दिन दो प्रेस कॉन्फ्रेंस, दोनों में अलग अलग नैरेटिव। om prakash mishra ने बना के भेजी। क्या om prakash mishra की कोई भी मेल, चलिए om prakash mishra के नाम से नहीं थी, किसी और नाम से थी, वो सारी मेल्स पढ़ ली गई। वो सारी मेल्स पढ़ने के बाद क्या न्यूजीलैंड की इंटेलिजेंस ने उसको चेक करने की कोशिश नहीं की? सिर्फ मेल पढ़ी और उस पर काम कर लिया? क्या वो सारी मेल पढ़ी जाती हैं? क्या, क्या न्यूजीलैंड की इंटेलिजेंस किसी भी ऐसे अननोन मेल पे विश्वास करती है? और अगर विश्वास करती है तो उस पर उस पर फैक्ट चेक क्या था? न्यूजीलैंड ने ऐसा कुछ नहीं बोला और न्यूजीलैंड के प्राइम मिनिस्टर ने उसे सपोर्ट किया। आपके अपने मिनिस्टर्स बिना फैक्ट चेक के आ जाते हैं स्पीच में। एक ने बोला कि हमने बेस देने से मना कर दिया इसलिए हुआ, दूसरे ने बोला कि om prakash mishra की वजह से आया, और तीसरे ने बोला, आपके पीसीबी चीफ ने बोला कि हम ये वेस्टर्न कंट्रीज़ के साजिश है हमें बदनाम करने के लिए। तो ये तीनों नैरेटिव में से एक नैरेटिव तो पहले निकाल के दे दें। हमेशा अपने आप को विक्टिम कार्ड खेलते रहते हैं अपनी इज्जत बचाने के लिए। Pakistan अपनी इज्जत कब तक बचाएगा, कब तक बचाएगा? ऐसी ऐसी घटिया हरकतें करके कितने दिन Pakistan ये बोल पाएगा कि ये ये दूसरे ने किया, ये तीसरे ने किया, अब हम इंटरपोल के पास जा रहे हैं। इंटरपोल, इंटरनेशनल पुलिस, इंटरपोल अपनी इन्वेस्टिगेशन पूरी करेगी और पूरी करके आपको जो रिपोर्ट देगी वो आप सम, वो आप देख लीजिएगा, बिल्कुल अच्छी तरह से समझ में आ जाएगी आपको। इंटरपोल में काबिल ऑफिसर्स बैठे होते हैं और अच्छी तरह से पाकिस्तानी इंटेलिजेंस वहाँ नहीं बैठी होती है, ना pakistan की गवर्नमेंट को लोग बैठे होते हैं जो हर चीज़ के लिए बकरी ने बच्चा दे दिया तो भी इंडिया रिस्पॉन्सिबल है, ऐसा नहीं होता है। इसी के साथ एक और खबर के साथ फिर हाजिर होंगे। नमस्कार, जय हिंद।